बच्चों मान लो कि आप 2024 neet क्वालिफाई करके डॉक्टर बनना चाहते हैं, एमबीबीएस में जाना चाहते हैं, लेकिन अभी तक आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को पढ़ने की क्षमता आपके अंदर नहीं है, तो ऐसे में क्या रास्ता हो सकता है? ऐसे में क्या रास्ता हो सकता है कि कम मेहनत करके, अभी से मेहनत चालू करके आप neet 2024 में सिलेक्ट हो सकें। तो इसका एक ही सॉल्यूशन है कि जितने भी टॉपिक हैं, जितने भी फैक्टर हैं, उन सभी को समराइज वे में पढ़ा जाए, याद किया जाए, उनका रिवीजन किया जाए और बहुत ज्यादा डिटेल में न जाया जाए। मुझे, अ, अ, neet और मेडिकल एंट्रेंस को पढ़ाते हुए 25 साल कंप्लीट हो चुके हैं। 25 साल का मेरा कंप्लीट एक्सपीरियंस यहाँ पर है और एलन aakash जितने भी कोचिंग के नाम आप सुनते हो उन सभी में मैं पढ़ा चुका हूँ। तो मेरे पूरे एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके यहाँ पूरा biology बहुत ही समराइज वे में मैं यहाँ आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और पिछड़े, पिछले डेढ़ महीने से हम इस पर बात कर रहे हैं, वन वीक वन यूनिट उसको हम बात कर रहे हैं। और ये जो हमारा वीक है ये बायोटेक्नोलॉजी के नाम है। तो हमने, अम, Processofbiotechnology कंप्लीट कर लिया है। आज आधा घंटे के अंदर एप्लीकेशनऑफबायोटेक्नोलॉजी ये मैं एक्सप्लेन करूंगा। Got it my point? So this is R K Shukla, ex faculty for Allen as well as Aakash Institute and nowadays Neetvinayak YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं, आधा घंटे के अंदर मैं एप्लीकेशनऑफबायोटेक्नोलॉजी की बात करूंगा और सभी एस्पेक्ट हम कवर करेंगे, तो इससे क्वेश्चन बाहर जाने की संभावना ना के बराबर है। तो चलिए बात करते हैं एप्लीकेशनऑफबायोटेक्नोलॉजी के बारे में। सबसे पहले बात कर लें कि एनसीईआरटी ने, सबसे पहले हम ये बात कर लें कि एनसीईआरटी ने इसका कौन-कौन सा टॉपिक लिया हुआ है, कौन-कौन सा कंटेंट लिया हुआ है। एनसीईआरटी के लाइट में भी है, लाइट में ही हम लोग बात करने वाले हैं। तो देखो एनसीईआरटी ने कुल मिलाकर इसमें चार टॉपिक लिया है, bio, biotechnology, biotechnological application in agriculture, biotechnological application in medicine, transgenic animal and ethical issue. तो इन चारों को हम यहाँ पर समझने का प्रयास कर रहे हैं, इनको हम यहाँ पर जानने का प्रयास कर रहे हैं, इस बात को याद रखना, यहाँ इनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करें कि इसका क्रिटिकल एरिया कौन-कौन सा है। तो सबसे पहली बात क्या आ जाती है, प्रोवाइड द बेस्ट कैटलिस्ट। और अगर हम मतलब ज-, अलग-अलग प्रोटीन को बनाने के लिए, बायोरिएक्टर में बनाने के लिए जो बेस्ट कैटालिस्ट है उनको सर्च करना, ठीक है। फिर उसके बाद कैटालिस्ट को काम करने के लिए ऑप्टिमल कंडीशन को सर्च करना, creating optimal condition through engineering for a catalyst to act. और उसके बाद डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग की टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट करना। डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में हम किसकी बात करते हैं? हम बात करते हैं कि जो प्रोडक्ट हम बना चुके हैं उसका प्यूरिफिकेशन, आइसोलेशन, ये सब डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग के अंतर्गत आता है। इसके बारे में हम यहाँ डिस्कस करते हैं। अब सबसे पहले पॉइंट पर आ जाते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो बच्चों सबसे पहले मान लो जीएमओ का मतलब क्या होता है। जेनेटिकली मॉडिफिकेशन का मतलब क्या है कि उसके जीन को मॉडिफाई करना। मॉडिफाई हम कैसे कर सकते हैं? हम दो तरीके से कर सकते हैं। अगर उसमें ऐसा कोई जीन है जो हानिकारक है तो उसको हम बाहर निकाल सकते हैं, और अगर किसी एडिशनल जीन की जरूरत है, जैसे कॉमन काउ, हमने कॉमन काउ से क्या बनाया? हमने कॉमन काउ से, कॉमन काउ को मॉडिफाई करके क्या बनाया? रोजी बनाया। रोजी के मिल्क में प्रोटीन का कंटेंट बहुत ज्यादा है क्योंकि हमने प्रोटीन को बनाने वाला एडिशनल जीन उसमें इंसर्ट किया है। इसी तरह से ब्राउन राइस जो आता है उसमें, उसमें दूसरे न्यूट्रिशनल कंटेंट की क्वांटिटी ज्यादा है। तो जब इस तरह से हम जीन को मॉडिफाई करते हैं तो ऐसे जो ऑर्गेनिज्म है वो क्या कहलाते हैं? ट्रांसजेनिक एनिमल और transgenic plant as well as genetically modified organism. तो याद रखना ये जीएमओ, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का ये मतलब है। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि जीएमओ का इस्तेमाल हमने किन किन कामों में किया है, जरा इस बात को समझ लो। देखो, plant, bacteria, fungus, animal whose genes have been alter, altered by manipulation are called as genetically modified organism. Plant have been useful in many way. Plant का इस्तेमाल हम कई तरीके से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं देख लो। जेनेटिक मॉडिफिकेशन है, आखिर हम क्यों जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं? सबसे पहली बात ये, made crop more tolerant to abiotic stress. जैसे जम्मू कश्मीर जैसे एरिया में जहां बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है, अगर हम राजस्थान की बात करें जहां सूखा पड़ता है, अगर हम समुद्र तट की बात करें जहां सॉल्टी वाटर होता है या कहीं टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, तो ऐसी कंडीशन में प्लांट का डेवलपमेंट हो सके, मतलब जो उन एबायोटिक स्ट्रेस के लिए ये टॉलरेंट हो सके। दूसरा, reduce reliance on chemical pesticide, pest resistant crop.
ठीक है, याद रखना बच्चों, एक छोटी सी बात मैं आपको बताता हूं। हमारे यहाँ सबसे पहले जो ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ था वो कहाँ हुआ था? पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पर यहाँ की जो सॉइल है वो टॉक्सिक होती जा रही है, क्योंकि पिछले 40-50 सालों में हमने बहुत ज्यादा पेस्टिसाइड का, फर्टिलाइजर का, इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल किया है। तो हमें ऐसी फसल अब डेवलप करना है जो ऑर्गेनिक हो, जिसमें पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर और इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल हमें न करना पड़े। इस बात को अच्छी तरह से यहां पर दिमाग में सेट करके रखना है। ठीक है, फिर तीसरी बात जो यहाँ पे याद रखना है, help to reduce post harvest losses. ठीक है, हार्वेस्टिंग के बाद जो लॉस होते हैं उससे बचाना, और increased efficiency of mineral usage by plant. Plant में मिनरल की क्वांटिटी को बढ़ाना, उसकी मात्रा को बढ़ाना, ताकि उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ सके। ठीक है, फिर enhance nutritional value of food like golden rice. Golden rice में क्या है? विटामिन ए है। ठीक है, तो हमने क्या किया, विटामिन ए वाली एडिशनल जीन इसमें डाल दी। फिर tailor made plant to supply alternative resources to industry in the form of starches, fuel and pharmaceutical, इनके लिए चीजों को बनाना। और उसके बाद पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट को बनाना, जैसे बीटी कॉटन है। बीटी कॉटन क्या करता है? बीटी कॉटन इंसेक्ट को रेजिस्ट करता है, तो ऐसे एनिमल को बनाना, ये इसमें सारे के सारे हमारे ऑब्जेक्टिव हैं। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। तो ये जीएमओ के हमारे objective. Got it my point? अब यहाँ पे हम बात करें, इसका जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है बीटी टॉक्सिन बायोपेस्टिसाइड। ठीक है, अब एक बात याद रखना, एक बैक्टीरिया में बैसिलस थ्यूरिजिएंसिस, जिसको कॉमनली हम कहते हैं बीटी, इसका खास कैरेक्टर क्या है? इसका खास कैरेक्टर यह है, ये एक प्रोटोटॉक्सिन बनाता है। याद रखना, ये एक प्रोटोटॉक्सिन बनाता है। प्रोटोटॉक्सिन मतलब टॉक्सिन का इनएक्टिव फॉर्म। और ये प्रोटोटॉक्सिन ऐसे होता है कि अगर ये इंसेक्ट की एलिमेंट्री कैनाल में जाएगा तो इंसेक्ट की एलिमेंट्री कैनाल में क्या करेगा, पहले स्वेलिंग करेगा और फिर उसको बोर कर देगा। इंसेक्ट की एलिमेंट्री कैनाल में बहुत सारे होल हो जाएंगे, एपर्चर हो जाएंगे, जिसके चलते इंसेक्ट की डेथ हो जाएगी। तो बिना किसी केमिकल के इस्तेमाल के हम ग्रास होपर जैसे इंसेक्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। ग्रास होपर जैसा जो इंसेक्ट होता है उसे कंट्रोल करना पॉसिबल होता है इसके इस्तेमाल से, बिना किसी पेस्टिसाइड का इस्तेमाल किए। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे जो, ऐसे जो हैं, तो ये ये बीटी टॉक्सिन में हम इस मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अब जरा इसको जान लो, हमें कहां से मिला, इसका जीन कहां से मिला, बैसिलस थ्यूरिजिएंसिस। ठीक है, और ये बायोपेस्टिसाइड। अब इससे हमने कई सारा फसल बनाया, जैसे BT cotton, BT corn, rice, tomato, potato, soybean, ये तमाम सारी चीजों को हमने यहाँ इससे बनाकर तैयार किया है।
अब इसका, अ, इंसेक्टिन, इन, इंसेक्टिसाइडल नेचर क्या है? Bacillus thuringiensis produce protein that kill, uh, certain insect such as Lepidopteran. Lepidoptera क्या है? आर्थ्रोपोडा का ऑर्डर है, जिसका एग्जांपल है टोबैको बडवर्म एंड आर्मी वर्म। फिर कोलेप्टेरन, ये बीटल्स, ये भी इंसेक्टा में आता है, एंड डिप्टेरन, ये भी क्या है? डिप्टेरा इंसेक्टा का ऑर्डर है, आर्थ्रोपोडा का ऑर्डर है। इसमें क्या आता है? फ्लाइज आता है और मॉस्किटो आता है, ठीक है। तो इनको ये कंट्रोल करता है, ये जो प्रोटीन बनाता है ये प्रोटीन इनको कंट्रोल करता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। B thuringiensis form protein crystal during a particular phases of their growth. ये जीन क्या करता है? प्रोटीन क्रिस्टल बनाता है। These crystal contain a toxic insecticide protein. वास्तव में ये क्या बनाता है? प्रोटोटॉक्सिन बनाता है। The BT toxin protein exist as in inactive prototoxin, but once a, an insect ingest the inactive toxin, it convert into active form of toxin. ये एक्टिव फॉर्म में टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा और इंसेक्ट की क्या हो गई? डेथ हो जाएगी कुल मिला के। अब इसमें जीन कौन सा है वो देख लो, तीन चार तरह का जीन है। पहला है C R Y first A C, C R Y second A B, ये किसको कंट्रोल करता है? कॉटन बॉलवर्म को। और C R Y first A B किसको करता है? कॉर्न बोरर को। इतनी बातें हमें इसके बारे में पढ़ना था, ठीक है। अब उसके बाद में आता है पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट। बच्चों एक बात यहाँ पे समझ लो, देखो आरएनए इंटरफियरेंस एक टॉपिक, आरएनए इंटरफियरेंस का मतलब क्या है? जैसे कि मान लो किसी, आ, किसी जो है पेस्टिसाइड का जेनेटिक मटेरियल डीएनए, पेस्टिसाइड का जेनेटिक मटेरियल मान लीजिए डीएनए है, या किसी वायरस का जेनेटिक मटेरियल डीएनए है, या मान लो कि एमआरएनए, ठीक है। अब उसका जेनेटिक मैटर अंदर पहुँचा किसमें? ऑर्गेनिज्म की बॉडी में, वो क्या करेगा? ट्रांसक्रिप्शन करेगा, जिससे क्या बन जाएगा? जिससे बन जाएगा एमआरएनए। अब मान लो कि उस एमआरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनाने वाला जीन ऑलरेडी उस पैथोजन में है, उसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ऑलरेडी उसमें है, तो क्या होगा कि ऑलरेडी जो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए स्ट्रैंड है वो नए बनने वाले आरएनए स्ट्रैंड के साथ पेयरिंग कर लेगा और ये डबल स्ट्रैंडेड एमआरएनए बन जाएगा, जिसके चलते ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा, पैथोजन के प्रोटीन नहीं बन पाएँगे। और जब पैथोजन के प्रोटीन नहीं बन पाएँगे तो पैथोजन होस्ट की बॉडी में सर्वाइव नहीं कर पाएगा। This activity is called as RNA interference. ये क्या कहलाता है? ये आरएनए इंटरफियरेंस कहलाता है। यहाँ पर देख लो, यही सब लिखा हुआ है। A nematode Meloidogyne incognita infect the root of tobacco plant and cause a great reduction in yield. It may be controlled by, uh, process of RNA interference. ये जो इनकॉग्निटा है, मेलो, मेलोई मेलोइड गाइन इनकॉग्निटा जो है, इसका कन, इसका कंट्रोल कैसे होगा कि इसका जो आरएनए बनता है उसका कॉम्प्लीमेंट्री ऑलरेडी पहले होगा। This method involve silencing of specific RNA due to a complementary double stranded RNA molecule that bind to end product and prevent translation of mRNA. mRNA का ट्रांस, ट्रांसक्रिप्शन तो हो जाएगा लेकिन ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा। और ये जो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए का जीन हमें कहाँ से मिलता है? Retrovirus using agrobacterium vector. Retrovirus से मिलता है। बैक्टीरियम कौन सा इस्तेमाल करते हैं? एग्रोबैक्टीरियम। ये इसका वेक्टर इस्तेमाल करते हैं। Nematode specific gene were introduce into the host plant. इसको हम कहाँ इंट्रोड्यूस कर देंगे? होस्ट प्लांट में। अब उसके बाद बात करेंगे बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन मेडिसिन। अभी तक सारी दुनिया में 30, अ, बायोटेक्नोलॉजिकल मेडिसिन का इस्तेमाल हो रहा है, हमारे देश में 12 का हो रहा है। हालाँकि ये पुराना डाटा है 2017 का, आज की तारीख में इससे ज्यादा का इस्तेमाल है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है? सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। अब बच्चों यहाँ पे एक बात समझ लो, इंसुलिन का इस्तेमाल हम किसके लिए करते हैं? डायबिटीज के ट्रीटमेंट के लिए। ओरिजिनल जो इंसुलिन होता है उसमें तीन, आ, तीन वो होता है polypeptide chain A B and C, और ए और बी किससे जुड़ता है? डाइसल्फाइड से। ए और बी को काम करना होता है, मतलब इसको ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलना होता है, बट सी उसमें, सी उसे क्या करता है? इनएक्टिव बनाता है। हमारी बॉडी में क्या होता है कि जब इंसुलिन पैंक्रियाज से निकलकर एक्शन साइट पर जाता है, एक्शन साइट इसका, जब ये एक्शन साइट में जाएगा, पैंक्रियाज से निकलकर लीवर में जाएगा, तो इसका जो सी स्ट्रैंड है वो, आ, वो जो है अलग हो जाता है और केवल ए और बी रह जाते हैं। और जब सी स्ट्रैंड अलग हो जाता है तो ए और बी स्ट्रैंड का क्या रहेगा? ए और बी स्ट्रैंड फंक्शनल हो जाएगा। जब हम इसको बायोटेक्नोलॉजी से बनाते थे तो उसमें व्यवहारिक दिक्कत आती थी कि तीनों स्ट्रैंड बन जाते थे, और जब इसको इंजेक्ट हम करते थे डायबिटिक पेशेंट की बॉडी में तो इंजेक्शन की कंडीशन में सी स्ट्रैंड अलग ही नहीं होता था, तो insulin non, non functional form में रहता था और काम नहीं कर पाता था। एली लिली ने क्या किया, उन्होंने केवल ए और बी स्ट्रैंड को डेवलप करने वाला जीन बनाया, ठीक है, और उसको डाइसल्फाइड से जोड़ दिया और उसको इंजेक्ट कर दिया। उसने सी को बनाया ही नहीं, जिस तरीके से क्या हुआ, इसका फॉर्मेशन हो गया। Got it my point? तो यही सब बातें देखो यहाँ पर, यही सब बातें यहाँ पर लिखा है, A B and C chain of, chain of insulin, यही सब बातें यहाँ पर दिया हुआ है। और उसके बाद फिर, आ, ये जो म-, मतलब सी पेप्टाइड की हमें जरूरत नहीं थी, उसको अलग निकालना पॉसिबल नहीं था। यही सब बातें यहाँ पे मैच्योरेशन में क्या होता है, सी पेप्टाइड अलग हो जाता है और सी पेप्टाइड के अलग होने की वजह से ये फंक्शनल हो जाता है। In eighteen, nineteen eighty three Eli Lilly American company prepare two DNA sequence corresponding A and B chain of human insulin and introduce them into plasma E. coli and produce insulin chain. तो इन्होंने क्या किया, सी को बनाया ही नहीं, ए और बी को डाइसल्फाइड से बाउंड कर दिया, उसका इंजेक्शन लगा दिया और ये सक्सेसफुल हो गए। फिर बात करेंगे जीन थेरेपी के बारे में। जीन थेरेपी में हम क्या करते हैं बेटा, दो तरीके हैं जीन थेरेपी के, दो तरीके। पहला तरीका यह है कि अगर किसी पर्सन में कोई जीन डिफेक्टिव है, जैसे इंडिया की बहुत सारी रॉयल फैमिली में हीमोफीलिया का, हीमोफीलिया में फैक्टर एट को बनाने वाला जीन नहीं था, तो वो सब कैसे थे, हीमोफिलिक थे। आज उनमें से एक भी नहीं है, आज उनमें से एक भी हीमोफिलिक नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जब ये बायोटेक्नोलॉजिकल साइंस का डेवलप हुआ तो जब उनकी अगली जनरेशन अपने मदर के यूटेरस में थी, एम्ब्रियो फॉर्म में, तो उसको करेक्ट जीन को इंजेक्ट कर दिया गया, वो उसके जेनेटिक मटेरियल का हिस्सा बन गया और फैक्टर एट बनना चालू हो गया। तो पहला तरीका तो ये है कि एम्ब्रियो, एम्ब्रियो में आप जीन को इंजेक्ट करा दो। दूसरा तरीका क्या है कि एडल्ट को टैबलेट देते, देने के बजाय एडल्ट में जीन को आप इंजेक्ट करा दो, उसका जीन लो, किसी कैरियर में शिफ्ट करो और होस्ट में ले जाकर उसकी कॉपी करो और उसकी कॉपी को एडल्ट में टाइम टाइम पर आप इंजेक्ट कराते रहो। अगर एम्ब्रियो में इंजेक्ट करा दिया जाएगा तो वंस में, once in a life, but अगर आप एडल्ट में इस्तेमाल करोगे तो नियमित इंटरवल पर ही आपको दोबारा इस्तेमाल करना पड़ेगा। चलिए अब जरा बात कर लेते हैं। तो इसमें एनसीईआरटी ने दो, दो एग्जाम्पल का जिक्र किया है। सबसे पहले किसका किया है, gene therapy is a, a collection of method that allow correction of gene defect that has been diagnosis in a child or embryo. अब इसके मैकेनिज्म में आ जाओ। Here genes are inserted into a person or embryo, cell into the individual or embryo to take, take over the function of, uh, and compensate for the non-functional gene. Non-functional gene के साथ उसे क्या किया जाएगा, कंपेंसेट किया जाएगा। अब इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है ADA deficiency. इसका इस्तेमाल हमने कब किया, 1990 में, ठीक है। एडीए, आ, ये जो है, मतलब, याद रखना, एडीए ये एंजाइम है और इस एंजाइम की जरूरत हमें कहाँ पड़ती है, इस एंजाइम की जरूरत इम्यून सिस्टम की फंक्शनिंग के लिए पड़ता है। तो ये एक्सपेरिमेंट हमने एडल्ट में किया था, ठीक है ना। तो कैसे हमने, अ, इस्तेमाल किया, हमने क्या किया, देखते जाओ इसको। हमने क्या किया कि सबसे पहले इसका जो जीन है उसको हमने बॉडी से बाहर निकाला और उसको कल्चर में, अ, उसका, उसको हमने कैरियर में ऐड किया, और उस, उसके लिए कौन सा कैरियर इस्तेमाल किया, रिट्रोवायरल वेक्टर हमने इस्तेमाल किया, और उसके बाद होस्ट में उसका कॉपिंग कराया। कॉपिंग को हमने क्या किया, सेम पर्सन के लिम्फोसाइट को बाहर निकाला। लिम्फोसाइट का मतलब क्या होता है, लिम्फोसाइट का मतलब डब्ल्यूबीसी होता है। उसके डब्ल्यूबीसी को हमने बाहर निकाला और डब्ल्यूबीसी को उस, अ, मतलब एडीए जीन वाला जो हमने आरडीएनए बनाया था उसके मीडियम में उसको, उसको रख दिया, तो वो जो जीन था वो, वो पहुँच गया लिम्फोसाइट। फिर हमने उसके लिम्फोसाइट को जिनमें आरडीएनए था दोबारा इंसर्ट कर दिया उस बेबी, उस चार साल की बच्ची के ब-, उसमें ब्लड में। तो वो चार पाँच महीने काम किया। चार पाँच, चार पाँच महीने बाद यही एक्सपेरिमेंट हमें रिपीट करना पड़ा, लेकिन दवाई गोलियों की जरूरत नहीं पड़ी। दवाई गोलियों के साइड इफेक्ट होते हैं, बट जीन थेरेपी के साइड इफेक्ट नहीं होते। ठीक है, तो ये, ये हमने सक्सेसफुली किया है। तो हमने दोनों चीजों को पढ़ लिया, इंसुलिन को भी पढ़ लिया। अब उसके बाद मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में फायदा क्या है कि बहुत अर्ली फेज में हमें बीमारी मालूम पड़ जाती। कैसे? हम, अ, recombinant DNA technology, polymerase chain reaction, enzyme linked immunosorbent assay, इन सब का इस्तेमाल करते हैं। और इससे क्या होता है कि अर्ली डिटेक्शन ऑफ डिसीज हो जाता है जब उसका नंबर बहुत कम होता है। जैसे एक एग्जाम्पल हुआ ऑटो रेडियोग्राफी। ऑटो रेडियोग्राफी में क्या करते हैं, अ, इसमें पहले यहाँ पे एक प्रोब डीएनए बनाते हैं। एक प्रोब डीएनए हम बनाते हैं जो डिसीज के कंसर्निंग होता है, और उसको, उसको हम क्या करते हैं, रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल से लेबल कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद उसको हाइब्रिडाइज करवाते हैं सस्पेक्टेड पर्सन के डीएनए के साथ, सेम मीडियम में रखते हैं। अगर दोनों में पेयरिंग हो जाती है तो इसका मतलब यह है कि डिसीज कॉजिंग, डिसीज, इसमें जो हमारा प्रोब डीएनए है वो डिसीज का डीएनए, अगर पेयरिंग हो जाता है, हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है, तो मतलब वो डिसीज उसके अंदर आ चुकी है। और इसका असेसमेंट कैसे होगा, वो ऑटो रेडियोग्राफी से होगा। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। एलिसा क्या, एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट है। देखो अगर एक पैथोजन आपकी बॉडी में जाएगा तो उसके खिलाफ एंटीबॉडी बनेगा। ठीक है, एलिसा में हम किसको करते हैं, एंटीजन और एंटीबॉडी। यहाँ पर एंटीजन का मतलब क्या, पैथोजन, और एंटीबॉडी उसके रिस्पॉन्स में जो एंटीबॉडी बनती है वो एंटीबॉडी हो जाता है। ठीक है ना। तो एलिसा जो है एंटीजन एंटीबॉडी बेस्ड टेस्ट है, याद रखना। Uh, is based on principle of antigen antibody interaction. It is based on, uh, detection of antigen of pathogen or antibody form in the response of these antigen. इनके प्रभाव में जो ये बना उसमें ये काम करता है। फिर ट्रांसजेनिक एनिमल, ट्रांसजेनिक एनिमल जिसमें कोई ना कोई फॉरेन जीन है। अभी तक हमने क्या बनाया, हमने बनाया Animal that that have had their DNA manipulated by process and extra uh, express an extra foreign gene known as transgenic animal हमने बात कर लिया है। ट्रांसजेनिक रैट है, रैबिट है, पिग है, शीप है, ये सब हम बना चुके हैं, ठीक है ना। और आज की तारीख में जो अलग-अलग बीमारियों के टेस्ट किए जाते हैं, 95% कहाँ किए जाते हैं? ट्रांसजेनिक माइस पर ही किए जाते हैं। अब इनका इस्तेमाल हम कौन-कौन से काम में कर रहे हैं? सबसे पहले जो हमारी बॉडी की जो फिजियोलॉजी है और जो हमारे ग्रोथ फैक्टर हैं उनकी स्टडी में हम कर रहे हैं। जैसे मान लो कि आपको शुगर का वो करना है, स्टडी करना है, तो आप क्या करोगे? शुगर के लिए जो बिल्कुल सेंसिटिव जीन है वो आप इंसर्ट करोगे, जो ज्यादा सेंसिटिव जीन है in comparison to normal gene of human being, उसको आप इंसर्ट करोगे, उसको आप इंसर्ट कर दोगे। अगर उसको आप इंसर्ट कर दोगे, अगर उसको आप इंसर्ट कर दोगे तो उस केस में क्या होगा कि उस केस में जल्दी आपको रिजल्ट दिखाई दे जाएगा। तो अब तो अभी तक हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। और उसके अलावा स्टडी ऑफ डिसीज, कैंसर है, सिस्टिक फाइब्रोसिस है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, अल्जाइमर डिसीज है, इन सब के लिए भी हमने इस्तेमाल किया है, ठीक है। फिर बायोलॉजिकल प्रोडक्ट हमने, हमने बहुत सारे बनाए हैं, जैसे हमने बनाया अल्फा ए एंटीट्रिप्सिन जिसका एम्फाइसीमा में इस्तेमाल होता है, उसको हमने बनाया। उसके अलावा फिनाइल कीटोन्यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस के भी जो एंजाइम है उनको हमने बनाया, इनका हम इस्तेमाल कर चुके हैं। फिर हमने ट्रांसजेनिक काउ रोजी बनाया जिसमें बहुत ज्यादा प्रोटीन है, कितना? 2.4 ग्राम पर लीटर। और कौन सा प्रोटीन है? अल्फा लेक्टा, लेक्टा एल्ब्यूमिन है जो नॉर्मल मिल्क से बहुत ज्यादा है, ठीक है। फिर vaccine safety and chemical safety, vaccine safety chemical safety का मतलब क्या है? वैक्सीन का टेस्ट, वैक्सीन का टेस्ट हमने क्या किया, जैसे कि जैसे हमने पोलियो वैक्सीन का टेस्ट किया है, कैसे टेस्ट किया? माइस बनाया जिसमें पोलियो वाला हमने पोलियो वाली सारी कंडीशन ऐड कर दिया और फिर हमने उसको पोलियो का वैक्सीन उसको दिया। बहुत कम समय में ये मालूम पड़ जाता है कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इसी तरह से जो अलग-अलग केमिकल हैं उनकी टॉक्सिसिटी और सेफ्टी टेस्टिंग के लिए भी आजकल हम इन कंटेंट का इस्तेमाल करते हैं। अब बेटा इसमें कुछ एक इथिकल इशू आ जाते हैं। इथिकल इशू ये आ जाता है कि आखिर किस लेवल पर हमें इन चीजों का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें ऐसी लगती हैं जैसे हम भगवान हो गए, अम, लगभग ऐसा लगता है जैसे कि हम नेचर के काम में हस्तक्षेप कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक इथिकल इशू आ जाता है। तो इथिकल इशू के लिए क्या किया कि हमारी गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई, विद्वानों की कमेटी बनाई, साइंटिस्ट की कमेटी बनाई, जिसका नाम है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी।
जी ई ए सी, ये कमेटी ये तय करती है कि किस लेवल तक हमें जेनेटिक मॉडिफाइड रिसर्च करना है और किस लेवल तक जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हमें बनाना है, ये इस बात को तय करने का काम ये कमेटी करती है। ठीक है, फिर उसके अलावा पेटेंट का इश्यू भी है। पेटेंट बेटा आप जानते हो क्या होता है, पेटेंट का मतलब क्या होता है, थोड़ा जान लो। अगर जैसे मैंने किसी चीज को डेवलप किया, जैसे जैसे बासमती राइस हमारे देश में हजारों साल से इस्तेमाल हो, उसका पेटेंट अमेरिका की एक कंपनी ने करवा लिया। पेटेंट का मतलब आप जान लो, पेटेंट का मतलब यह है कि अगर हमारे दुनिया के किसी भी हिस्से का कोई भी किसान बासमती राइस को उगाना चाहेगा तो उसे उस कंपनी की परमिशन लेनी होगी, उसे उसकी फीस देनी होगी। हमारे एंशिएंट टेक्स्ट में भी बासमती का जिक्र है। जब उसके बाद दुनिया भर की कंपनियों ने हमारा हल्दी, हमारा नीम, हल्दी का एज ए ब्यूटी कंटेंट और नीम का मतलब ये घाव को ठीक करने वाला कंटेंट, हमारे यहाँ इन चीज़ों का हजारों सालों से इस्तेमाल हो रहा है। तो उसके बाद हमारी सरकार जागृत हुई, बासमती की लड़ाई अभी तक चल रही है। बासमती की बहुत सारी किस्में हजारों साल से हमारे देश में इस्तेमाल हो रही है। इस मुद्दे को भी देखने की जरूरत है, समझने की जरूरत है, ये याद रखना। ठीक है, इसको भी थोड़ा सा यहाँ समझने की जरूरत है। फिर बायोपायरेसी, बायोपायरेसी का मतलब क्या होता है? बायोपायरेसी का मतलब ये होता है कि हमारे जो कंटेंट है, ठीक है ना, जो हमारे बायो रिसोर्सेस हैं, अब मान लो इंडियन रिसोर्सेस है तो उनका इस्तेमाल, या किसी भी कंपनी ने कोई कोई मेडिसिन बनाया, अगर उसका इस्तेमाल दूसरी कंपनी बगैर उसकी परमिशन लिए, बगैर उसकी अथॉरिटी लिए करती है, then this is called as piracy. और जब ये biology की फील्ड में होता है तो क्या कहलाता है? बायोपायरेसी कहलाता है। बायोटेक्नोलॉजी के बाद ये इशू बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो उसके लिए इंडियन पार्लियामेंट ने एक कायदा भी बनाया है। ठीक है, तो बेटा इसमें कुल मिलाकर इतनी बातें हमें डिस्कस करनी थी एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी में, जिसको हमने डिस्कस कर लिया है। मेरा 25 साल का एक्सपीरियंस यहाँ है, इसके बाहर क्वेश्चन आने की संभावना न के बराबर है, और एक डेढ़ घंटे में आप इसे तैयार भी कर पाओगे। Got it my point? तो इसका PDF आपको दो जगह मिल जाएगा, एक तो सेम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा Neetvinayak के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां से भी आपको मिल सकता है। ठीक है, तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। आपके एग्जामिनेशन तक लगा कुछ फरवरी लास्ट में या मार्च के फर्स्ट वीक में हम ये सीरीज खत्म कर लेंगे। उसके बाद इसका रैपिड रिवीजन हम करेंगे और कल इसका टेस्ट रहेगा बायोटेक्नोलॉजी का।